तो दोस्तों बीटेल के F1K में एक सबसे बढ़िया बात यह है कि आपके पास है चार डायरिक मेमरी वाले बटन्स प्लस आपको दो नमबर से आठ नमबर तक भी आप स्पीड डायल डायरिक कर सकते हैं तो 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और यह चार बटन इतने बटन्स आप कस्टमाइज कर सकते हैं जिससे की लगबग 10 नमबर आपके पास लगबग 11 नमबर आपके पास ready to dial रहते हैं हमेशा यह इस फोन की सबसे बड़ी खासियत है तो दोस्तों शुरुआत कैसे करेंगे यह हम देख लेंगे सबसे पहले हम जाएंगे direct memory वाले option में तो दोस्तों यहाँ पे आपने settings में जाना है settings में जाने के बाद phone settings और यहाँ पे आपको चार नमबर पे एगा direct memory setting आप इस पे क्लिक करेंगे देख से क्या आप देख सकते है M2 और M3 M2 और M1 हमने पहले ही set कर लिया है M3 अभी तक empty है M4 भी empty है अगर आपको इसमे number add करना है simply आप options में जाएंगे edit बोलेंगे edit के बाद जो number आपको सही लगता है वो आपने दबाया है होके बुलना है आपने बस success हो चुका है और आप अभी देख सकते है M4 के लिए triple three का option यहाँ पर जब भी भी मैं इसमें फिलाल sim card नहीं है पर जब मैं M4 दबा के रखूंगा तो यहाँ पर directly dial हो जाएगा number ठीके दोस्तो उसके बाद बात करेंगे 2,3,4,5,6,7,8 कैसे हम speed dial set कर सकते हैं तो उसके लिए हमें पहले जाना पड़ेगा menu में contacts और यहाँ पर speed dial setting तो दोस्तो इस setting पर हमने जाना है और जैसी कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं 2,3,4,5,6,7,8 नो के लिए पहले ही हमने 112 यह set करके रखा है SOS के लिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा SOS मतलब emergency में कोई अगर आपको call करना है तो आप SOS दबा सकते हैं तो यह toll free number रहता है जिससे आप मदद मांग सकते हैं इसलिए इसको हम नहीं change करने वाले हैं बाकि किसी भी number को हम directly customize करेंगे तो दोस्तो इसको अगर customize करना है edit दबाएंगे और जो भी number आपके लिए सही होगा वो हमने type कर लिया है OK दबाएंगे तो दोस्तो यह speed dial की थी setting अभी कभी अबर आप जल्दी में हो और आपको dial करना है तो आपने सिर्फ बटन दबाना है और long press करके छोड़ देना है अगर वो set नहीं किया है तो वहाँ पे लिखके आएगा और अगर आपने वो set कर रखा है यह देखिए जैसे कि हमने अभी M1 और M2 set किया था तो सिर्फ insert sim लिक क्या रहा है अगर इसमें sim card होता तो वो number dial हो जाता तो दोस्तो यह थी एकदम simple वाली setting जो speed dial के लिए बहुत आपका time बचाएगी और detail का यह F1 के और इसके नए-नए features, unboxing सभी भी हमने cover किया है हमारे पि अगर आप यह खरीदना चाते है तो purchase links description में दिये हुए है जिसमें आपको मिलेगी best deal तो दोस्तो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो के end में और भी कुछ वीडियो हम feature करने वाले हैं तो please देखते रहिए like करते रहिए और subscribe करना भी ना भूलिए आप सबसे भी विदालूंगा करते रहिए